तेरे गिरने में हार नहीं, क्योंकि तू इंसान है, अवतार नहीं। गिर, उठ और फिर भाग, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। साथियों, जब एक छोटा सा बच्चा भी पैदा होता है ना, तो वो धीरे धीरे बड़ा होता है और फिर धीरे धीरे वो बैठना और फिर खड़ा होना और फिर अंततः चलना और फिर लास्ट में हम लोग के जैसे ज़िंदगी में दौड़ना भी सीख जाता है। तो वैसे आप भी लोग धीरे धीरे मैथ सीख जाएंगे, स्टेप बाय स्टेप। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी आपकी गलती नहीं है कि आपको नहीं आती है। और जो भी नए कैंडिडेट जुड़े हैं वो हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लेंगे, ये उनके लिए बहुत ही नई खबर होगी और काम की। आज होगा प्रैक्टिस सेट। आप लोगों का सवाल होता है ना कि प्रैक्टिस करवाते हैं कि नहीं, आज ये लाइव टेस्ट होगा एक प्रकार से। इसमें आपने जितना पढ़ा है उसका प्रैक्टिस करेंगे। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है वो सब्र बना के पूरा क्लास एंड तक देखेंगे और अपने आप को कोसेंगे कि मैंने काश पढ़ा होता। ठीक है, इसका आंसर भी बता देंगे हम। सभी बढ़िया है, ठीक है। जनक पटेल समझ में आ रहा है? रितिका, प्रतिभा यादव, ठाकुर ऋषि चौहान, सरस्वती राठौर, मनीष कुमार, सभी को दिख रहा? चले चलिए जवाब दीजिए, तरीका देखिए। प्रश्न संख्या पहले में देखना मेरे भाई बाबू, देखो इधर क्या है। अगर इसमें ए सही है तो आप लिखोगे आंसर में वन ए, अगर सी सही है तो वन सी। ये कमेंट का तरीका है, जल्दी करें, बताइए कौन सा सही है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। आ, मैं अब इसका सही आंसर बताता हूं। देखो कह रहा निम्न में कौन सर्वसमिका है। सर्वसमिका को इंग्लिश में आइडेंटिटी कहते हैं, जानते हो? एक ऐसा बीजीय व्यंजक जिसमें कोई भी वैल्यू पुट करें दोनों पक्ष बराबर आना चाहिए, वो सर्वसमिका कहलाती है। समझ रहे हो? यक्स के या वाई के, या फिर एक लाइन में बोले चर पद के, वेरिएबल के, एवरी वैल्यू के लिए दोनों पद बराबर होगा, R H F L H S. कुछ भी रख दो इसमें यक्स का मान दोनों पद बराबर आएगा, या वाई का मान, जो भी सर्वसमिका होगी। इसका आंसर होगा ये, क्योंकि दोनों पक्ष एक है, इसमें इसका गुणा हुआ है तो ये क्यूब बना है, इसमें इसका हुआ है तो इतना बना है। पहले में बी सही है, इसमें सबसे पहला और सही जवाब है वंदना यादव का, प्रियांशु, नीलेश मीना। आइए सेकंड पे, आयुष बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, तुम लग रहा है कि हो छोटे से अभी, बड़े तो नहीं हो। सेकंड में आ जाओ, अगर बी सही है तो आप टू बी लिखेंगे कमेंट में, ए सही है तो टू ए और डी है तो टू डी। सिर्फ ऐसे कमेंट करना है, कोई आंसर नहीं लिखेगा ये पूरा। चलो, कह रहा है एक पदीय व्यंजक है, इसमें एक पदीय व्यंजक कौन सा है? आइए देखिए। Very good, Sunil, Pankaj, Suhani Rawat, Lokush, very good. सबसे पहला जवाब है किसी का तो वो है प्रियांशु, फिर वंदना और आल पिल्लिया इंडिया फ्री फायर। इनका नाम मैं दोबारा कभी नहीं बोलूंगा, लास्ट है, क्योंकि अपने नाम से कमेंट करो, फालतू नाम से नहीं। चलो, तो एक पदीय व्यंजक जैसा कि मैंने अभी जल्दी में पढ़ाया है, अगर इनको देखो तो इसके में जोड़ के इसको खत्म नहीं कर सकते हो, बहुत ज्यादा करोगे तो इतना हो जाएगा, ये दो पद है, है ना। इसको देखो, इसमें जोड़ दोगे तो दस यक्स का स्क्वायर और सात का गुणा करोगे तो दस सते सत्तर एक्स का स्क्वायर, ठीक है। आगे देखो, इसमें भाई मेरे गुणा कर दोगे तो पांच सते पैंतीस यक्स प्लस पांच नौ पैंतालीस। अगला देखो नेक्स्ट, इसमें बहुत ज्यादा कुछ कर लोगे तो ये घट जाएगा, तीन आएगा बस। ये सभी दो दो पद वाले हैं, सिर्फ यही एक पद ये है। आप कह सकते हो कि टू का ए सही है। अभी क्लास चल रही, काहे को परेशान है जी? हम्म हम्म ठीक है, ओके, आगे बढ़े। सबसे पहला कोई जवाब है अलका सिंह, वेरी गुड। और नीलम यादव, पंकज, मोहित, शोभित, ठीक है। और कोई किसी का कोई डाउट, कोई तकलीफ? अगले सवाल पे चलिए आगे बढ़िए। तीसरे का जवाब फटाफट दीजिए।
कह रहा है कि सही सर्वसमिका है। देखो भैया, बचपन में पढ़ा था और जवानी में भूल गए, अब बुढ़ापे में क्या होगा भगवान जाने, कोई बात नहीं। देखो इसमें सही सर्वसमिका कौन सी है बताइए। देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसका आपको करेक्ट फार्मूला आना चाहिए तो आप इसमें से पकड़ सकते हो। तीन में सही जवाब कोई दिया है अगर, तो ऐसी महान आत्माओं में से सबसे पहले महान आत्मा है सुजीत कुमार, भूपेश चतुर्वेदी, स्वप्निल गेडम, प्रतिभा यादव। देखिए जिन्होंने पढ़ा है वो प्यार से बता लेंगे, जिन्होंने नहीं पढ़ा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा मुंह देखो एक दूसरे के बैठ के ताको। अगर हम माइनस वाले फार्मूला का गौर करें तो पहले के बारे में बाद में चर्चा करेंगे, दूसरे के बारे में बात करें तो ये माइनस वाला सूत्र है नहीं। तीसरे में प्लस वाले फार्मूले की बात करें तो सभी प्लस प्लस होते हैं बीच में साइन ना, इसका मतलब ये भी गलत है। लास्ट वाला तो धुर गलत है, यही सही है। थर्ड में ए। आओ भैया फोर नंबर देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट जाता हूं। जो भी कैंडिडेट सिर्फ एक महीना डेढ़ महीना में पूरा सीखना चाहते हैं बेसिक, या DELED के छात्र हैं, आप math में 25 में 25 पूर्णांक चाहते हैं, तो बाबू pvrstudy ऐप में DELED का math कोर्स जरूर ज्वाइन करें। स्पेलिंग नीचे देख लो, यहाँ लिखा है, यहां भी लिखा है, ये स्पेलिंग है, लोग सर्च नहीं कर पाते। चार नंबर में आ जाओ, चार नंबर में आ जाओ। बताइए अगर ए सही है तो आप लिखोगे फोर ए, डी सही है तो फोर डी, सी है तो फोर सी। कमेंट करिए फट से फोर में। सभी छात्र छात्राएं सेशन को लाइक जरूर करें, बहुत मेहनत करके ये आप तक पहुंचाया जा रहा है लाइव सेशन, वो भी फुल एचडी में। फुल एचडी में डिजिटल माध्यम से आप तक पहुंचाने में बहुत मेहनत लगती है। कैमरे के पीछे कई लोग संघर्ष करते हैं। आप 10 बजे से पढ़ते हो, इसमें लोग 7 बजे से जुड़ जाते हैं, तब आपको मिलता है।
सबसे पहला आंसर दिया है किसी ने रुखसार अंसारी, और सही तरीके से कोई और कमेंट किया है तो स्वप्निल, सुधांशु सिंह, फैजान खान, अलका सिंह, जनक पटेल, आयुष, नेहा, सोनम, सुशील, नॉलेज, गंगा, इनका नाम है। इसमें थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा आपको। इसका आंसर होगा सात, यानी फोर का फी, फोर का फी। देखो बाबू भैया, इसका दोनों पक्ष का करोगे स्क्वायर तो ये बनेगा नौ, क्योंकि तीन था ना, नौ हो जाएगा। इसको जब खोलोगे तो A square plus one upon A square बनेगा, और टू इंटू ए, हल कर दूं क्या, देख लो तुम, देख लो। अरे रुक जा रे दादा, देखो इसका आंसर सात आएगा। कैसे? इसको दोनों पक्षों का वर्ग करोगे तो ये बन जाएगा, ये फार्मूला खोलोगे टू ए बी हो गया बराबर नौ। देखो भाई साहब, ए से ए डिवाइड हो जाएगा, ए स्क्वायर धन वन अपान ए स्क्वायर बराबर नौ, ये दो उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, नौ में से दो गया सात आएगा, और ये इतने का मान ही तो निकालना था। हो गया डन। चलें आगे, कोई तकलीफ? जवाब दीजिए अगला। वंदना जी, अगर सिलेबस में से नहीं आ रहा है तो हम क्या कर सकते हैं? सिलेबस ही तो पढ़ा सकते हैं, maths का जो सिलेबस है वही पढ़ा सकते हैं। अगर किसी का कोई कंप्लेन है तो बताएं, उसका देखा जाएगा। और ये कंप्लेन करिए आप लोग अपने यहाँ, और हम भी करते हैं ऐसा अगर सिलेबस से नहीं आ रहा। देखिए कभी कभी होता है ना, घुमा फिरा के पूछता है, सिलेबस से रहता है वो। ये क्या हुआ यार? पांच नंबर में देखिए, कह रहा है कि बारह एक्स स्क्वायर वाई जेड में एक्स स्क्वायर वाई जेड का गुणांक क्या होगा। चलो भैया, फाइव में ए होगा या बी होगा या सी होगा, क्या कहना है आपका? कमेंट करो फट से। सौरभ बहुत अच्छे, रॉकी, प्रतिभा, नेहा, भूपेश।
इसमें इसका जो गुणांक है एक्स स्क्वायर वाई जेड का वो बारह होगा। पांच में सी सही है। छठा में बताइए, छह नंबर जवाब दीजिए। कह रहा है इसमें जेड का गुणांक क्या है? बहुत अच्छा, वेरी गुड प्रतिभा यादव। गलत है आपका छठवां प्रतिभा जी। पंकज सिंह, सुभाष आपका सही है काफी हद तक। इरफान हुसैन, लवकुश पंडित, भूपेश। छठा में देखो बाबू भैया, सिर्फ और सिर्फ तुम जेड को छोड़ दो, बाकी सब होना चाहिए। ये वाला है। छठवां भी सी है ओ भाई। गुणांक को इंग्लिश में कोफिशिएंट बोलते हैं, इसमें से तुम्हें जेड निकाल देना है बस, बाकी पूरा पूरा गुणांक ही तो है, गुणा में ही तो है ना वो। साथ में आ जाओ, देखो कितने लोग बता पाते हैं। इसमें ऑप्शन यफ तक है, इसमें यफ तक ऑप्शन है। बताओ सातवां में सब पढ़ाया गया मिस्टर। क्या अच्छा नाम रखा है, पचास के व्यूज वन आवर एगो। इसको आप वन मिलियन भी तो लिख सकते हो, क्या दिक्कत है, लिखना ही तो है। One million views thirty minute ago, नहीं वन मिनट एगो लिख दो, क्या दिक्कत है। चलो, निम्न में कौन अभाज्य संख्या है? प्राइम नंबर, प्राइम नंबर बताइए, इसमें कौन प्राइम नंबर है? सेवन में बहुत से बच्चे ए बता रहे हैं, वेरी गुड। और कोई एनीवन? शिखा प्रजापति, ओम प्रकाश का तरीका गलत है, पूरा गलत है, बहुत अच्छा से गलत है। अगर बी सही है तो सेवन बी, ई सही है तो सेवन ई, एफ है तो सेवन एफ, ये तरीका है। देखो पहली बात तो इसमें कोई भी अभाज्य संख्या नहीं है, ये सभी भाज्य संख्या है। मैंने बताया था इसमें आपकी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के एग्जाम्पल के साथ ना, भाज्य भाज्य, इनके ढेर सारे फैक्टर होंगे, चार से अधिक, इनके भी चार फैक्टर कम से कम, इनके भी सबके चार से कम फैक्टर नहीं है। ये कोई भी अभाज्य नहीं है, सभी भाज्य संख्या है, ये सभी भाज्य संख्याएं हैं, कोई भी अभाज्य नहीं है। भाई साहब ये तीन से डिवाइड होता है, उनतीस से भी होता है, सतासी से होता है, एक से होता है। कहाँ से अभाज्य है ये? कौन अभाज्य नहीं है। वो तेरह से होगा, सात से होगा, हाँ इक्यानवे से होगा, एक से होगा, ये तीन से होगा, इकतीस से होगा, थर्टी नाइन से हो, नाइन्टी थ्री से होगा, एक अभाज्य नहीं है। एफ वाला सही है, सेवन एफ। जो बच्चे यूट्यूब पर फ्री पढ़ना चाहते हैं और बहुत जल्दी से जल्दी कम समय में, उनके लिए हम एक स्पेशल सीरीज लेके आ रहे हैं जो कि ये चैनल पे आएगी, rajkumar यादव सर मैथ्स। ये चैनल का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसे अभी तुरंत जाके सब्सक्राइब कर लेना। ये क्लास के लास्ट में आपको टेक्निकल टीम की तरफ से लिंक मिल जाएगा, ठीक है। एक एक वीडियो दो दो घंटे या उससे अधिक का होगा, आठ दस क्लास में पूरा बेसिक खत्म, वो भी फ्री। तो इसको पाने के लिए ये चैनल आप तुरंत सब्सक्राइब कर लें। अगले सवाल पे आ जाओ। सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या है, सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या बताइए। मिस्टर ऐसे सर्च कर लो यूट्यूब पर, बोर्ड मास pvrstudy, ऐसे सर्च करिए मिल जाएगा अभी, ठीक है, परेशान ना रहें। ऐसे यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, मिल जाएगा, बहुत पढ़ाया गया। जो भी कैंडिडेट कोई टॉपिक पढ़ना चाहते हैं ऐसे टॉपिक का नाम लिखिए, फिर pvrstudy सर्च करेंगे यूट्यूब पर मिल जाएगा। आठ में ए बी सी डी कौन सा सही है बोलो भाई? आठ ए, आठ डी या आठ ई? हीना खातून, सुनील, नेहा, सुहानी, सौरभ। सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या जो है वो अनंत है, इसकी कोई लिमिट नहीं है। तो आठ में डी सही है भैया। कौन सा सही है बाबू? डी वाला। नौ नंबर में आ जाओ।
जिनको भी मैथ सीखना है ना, क्लास को पूरा एंड तक देखना, छोड़ के ना जाना, और सेशन को लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है। थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी समझिए, क्योंकि बहुत मेहनत करके यहाँ पढ़ाते हैं। माना कि सब कुछ फ्री नहीं दे पाते अभी, लेकिन मेहनत बहुत लगती है जो भी मिल रहा है उतने में। क्या ही कहूँ। चलो, एक का मान क्या होगा जो दिया है? नौ में कौन सा सही है? देखो भाई, अगर ये ऐसे देखोगे तो कितना आएगा, ये पाँच डिवाइड बाई पाँच धन एक। सबसे पहले भाग होता है, इनको भाग करोगे तो एक आएगा, तो पाँच गुणे एक धन एक छः आएगा ना शायद। इनमें से कोई नहीं। नौ में डी आएगा, मुझे लगता है छः आएगा शायद, देख लो हल करके। हाँ। नींद आ रही क्या लग रहा है? किसको किसको आ रही? चलिए दस में आ जाइए। कह रहा निम्न में कौन परिमेय संख्या है? परिमेय संख्या को रेफनल नंबर बोलते हैं इंग्लिश में, रेफनल नंबर। देखने में सभी अपरिमेय लगेंगे, लेकिन इसमें एक ही परिमेय है। नेहा, नीलम, रॉकी, सुनील, सुशील, सुहानी, वंदना, बतावा हो चला। ये तो पक्का धूर अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है, क्योंकि ये आ जाएगा थ्री इंटू अंडर रूट तीन, ये बारह हो जाएगा, ये क्या कोनो मतलब नहीं है। तो दस में सी, नीलम यादव का सबसे पहला जवाब, वेरी गुड। कुछ बच्चों का देखिए कमेंट इंटरनेट पर डिपेंड करता है, उनका पहले शो होता है, कुछ का बाद में। तो अगर आपके यहाँ इंटरनेट ठीक ठाक है तो आपका कमेंट पहले आएगा। तो कोई शिकायत है तो इस पर फ़ोन कर सकते हैं आप। कोई इंक्वायरी है, अगर कम समय में पूरा पढ़ना है, ज्वाइन करना है, तब भी आप संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। बताइए दो अपरिमेय संख्याओं का गुणांक आ, क्या होता है? वैसे गुणांक नहीं, इसको गुणनफल कर लो।
टू रेफनल नहीं सॉरी इरेशनल का जो मल्टीपल है वो क्या होता है? इसका जवाब दीजिए और फटाफट सेशन को लाइक करिए, नहीं तो हम आगे नहीं पढ़ाएंगे अब, क्योंकि ना मुझे अब गुस्सा लग रही है, आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो, आधे से ज्यादा लोग लाइक नहीं किए हैं, सिर्फ और सिर्फ हम ही मेहनत करें अकेले नहीं करेंगे। जाओ चल रहे हैं अब, रिफिया है का बोला था का गुस्सा के बैठे चलते ही अब तो लोग जब तक सभी लाइक ना करवा तब तक हम अब बोलब ना, ठीक है ना? अच्छा है ना? रिसिया है कि गुस्सिया है? अब तक सब किए नहीं, अब बहुत क्वेश्चन है, अगर करोगे तब है, नहीं सुनोगे जाओ जाओ अपने घरे, हम हो जाइए अपने घरे। दो अपरिमेय यानी इरेशनल नंबर का जो मल्टीपल होता है वो हमेशा क्या होता है? अगर दो ही हैं अपरिमेय तो वो परिमेय संख्या होता है। ग्यारह में ए सही है, जैसे अभी पीछे क्वेश्चन में था आपने देखा था, जैसे अंडर रूट अगर पांच को अंडर रूट पांच में गुणा करोगे दोनों अपरिमेय हैं, बट ये सदैव तो नहीं होता यार, हमेशा नहीं होता है। आप अंडर रूट पांच का अंडर रूट सात में करोगे तब तो नहीं होगा, तो ये कहना गलत है। रुको एक मिनट, दोनों हो सकता है, दोनों हो सकता है, आप परिमेय या अपरिमेय दोनों पे लगाओगे, ठीक है। ये वाला होगा, सी वाला, दोनों हो सकता है। कहीं कहीं अपरिमेय का गुणा करने पर परिमेय हो जाता है, कहीं कहीं अपरिमेय ही रह जाता है।
वंदना जी क्लास देखना चाहिए ना आपको रोज, एक ही दिन तो टेस्ट करवा रहे हैं दस दिन में सोलह दिन में, तो कह रहे हो कॉन्सेप्ट बताओ, काहे को बताएं, सब हम ही बताएंगे। हम्म भाई ऐसी बात ना बोलो कि दिमाग का दही बन जाए। डेली पढ़ाया जाता है तो कहाँ रहते हो? जब हर दिन पढ़ाते हैं तो कहाँ रहते हो? काहे को बताएं ना बताएंगे। थर्टीन में जवाब दीजिए, थर्टीन में जवाब दीजिए। ए का जीरो, इसका मान क्या होगा? बहुत अच्छा कंसेप्ट है, इसके पीछे बहुत बड़ी ganit है। और ये नीट जेई वाले स्टूडेंट हैं, ग्रुप डी वाले हैं, यूपीएससी वाले हैं, किसी की वाले हो भैया, किसी की वाली हो, सबके लिए। बिना जो लोग कभी नहीं पढ़ते वो लोग भी आ गए हैं, बस केवल एक बार बताने आए हम आए हैं। चलो इसका मान होगा जीरो, जीरो होगा नहीं, एक होगा। क्या होगा? एक। किसी भी वेरिएबल्स की पावर अगर जीरो है, चाहे जैसे ए का जीरो है, यक्स का जीरो है, मतलब जो भी होता है ए से लेकर के जेड तक, अगर उसका पावर जीरो है तो उसका मान हमेशा वन होता है। ठीक है, कोई डाउट नहीं। तो ये आंसर हो जाएगा थर्टीन में बी। आज हस्बैंड ड्यूटी चले गए इसलिए आज टाइम मिला। अच्छा, हस्बैंड रहते थे तो पढ़ने का टाइम नहीं मिलता था, इसीलिए कहते हैं तुम लोग शादी विवाह ना करो, फिर भी मानते नहीं हो तो मैं क्या करूं। देखो जैसे हम नहीं कर रहे हैं, रात में पढ़ाएं दिन भर पढ़ाएं, चाहे खाएं चाहे ना खाएं, नहाएं चाहे दो महीना ना नहाएं, कोई दिक्कत नहीं। चलो इसको देखो भैया, ये फीडबैक है आप लोगों के, आप भी अपने फीडबैक जरूर दिया करें क्लास के बारे में। अगला बताइए फोर्टीन नंबर। हाँ, अनुष्काम्या इनका नाम है कि मैं गलत पढ़ रहा हूँ, जो भी होगा, कह रहे हैं कि हम जॉब करती हूँ, आज लाइव पढ़ रही हूँ, बाकी मैं रिकॉर्डेड पढ़ती हूँ। अच्छी बात है, पढ़ती तो हो कम से कम।
इसमें जो बता लेगा जान लो वो खरीदारी कर सकता है, शॉपिंग वॉपिंग करना उसको आता है, और जो नहीं बता पाएगा जान लो कि उसको दुकानदार बेवकूफ बना सकता है अच्छा खासा। बताइए, कह रहा है कि वन के जी काजू का मूल्य अगर आठ सौ रुपये है तो पचास ग्राम का मूल्य बताओ। भूपेश चतुर्वेदी जी बताइए, जवाब दीजिए। अब ये लाइव सिर्फ लाइव ही दिखेगा, रिकॉर्डेड किसी को नहीं मिलेगा बाद में, तभी आओगे आप लोग। मैं कुछ थोड़ा टाइट होता हूं अब देखो। नरगिस वेरी गुड। देखो भैया बहुत ही सिंपल है, वन के जी में तुम सबको पता है कि वन थाउजेंड ग्राम होता है, होता है ना। अब रुपया की बात करो, एक रुपया में सौ पैसा होता है ना। बात हो रही है पचास ग्राम की, पहले सौ ग्राम निकालो। सौ ग्राम के लिए क्या करेंगे, पहले हम एक हजार को सौ बनाने के लिए दस से भाग कर दें, तो इसको मैंने बना लिया सौ ग्राम। अब दस से ही रुपया में भी भाग कर दो, दस से रुपया में भाग कर दो। रुपया कितना था, रुपया कितना था, जो भी है उसी डायरेक्ट भाग करो। आठ सौ रुपया था, दस से भाग करो कितना आएगा, अस्सी रुपया। यानी सौ ग्राम का अस्सी रुपया, सौ ग्राम का अस्सी रुपया, तो पचास ग्राम का चालीस रुपया। बी वाला, बी वाला सही है, बी वाला। चलो भैया आज का लास्ट सवाल, लास्ट क्वेश्चन, और अभी को बहुत चीज इंपॉर्टेंट बचा है, लास्ट में दिखाएंगे, जाना नहीं, नहीं तो लास्ट के चक्कर में भाग लो, देर नहीं हो रही है। ए रुक जाना रे दादा, तू काहे को भाग रहा है, चली गई लाइट। अरे घुसू के जा चल। चलिए इसमें कह रहा है यदि यक्स का वैल्यू दो रखा जाए, if we will put x equal to then find the value of y। बहुत आसान है। फिफ्टीन में अगर ये आठ सही है तो आप लिख दो ऐसे पंद्रह बी, अगर जीरो सही है तो लिख दो प्यार से पंद्रह डी। बताओ बहुत अच्छा। देखिए यक्स का मान दो रखोगे तो ये दो दूना चार, चार दूना आठ, ये हो जाएगा आठ, और यहाँ दो रखोगे भाग होगा एक, आठ धन एक बराबर नौ आएगा। क्या आएगा? नौ। किसी को कोई डाउट, कोई तकलीफ, कोई दुख दर्द नहीं ना? देखिए अभी पांच सितंबर से जो बैच शुरू हुई है उसमें जिन बच्चों के पेमेंट्स फेल हो गए हैं उनकी सीट खाली हुई है, तो दो चार सीट खाली होगी। जो बच्चे इनरोल करना चाहें ये ऑफर का लाभ ले सकते हैं, जिसमें पूरे एक साल के लिए complete basic maths recorded and live दोनों ऑप्शन के साथ, फुल एनसीईआरटी या ssc वाला सिलेबस जो भी चाहें बेसिक आराम से घर बैठे सीख सकते हैं। जिनको math में कुछ भी नहीं आता उनको भी सिखाने की पूरी गारंटी, बशर्ते आपको पढ़ना होगा। दूसरा, DELED के जो भी छात्र हैं उनको पर सेमेस्टर हमारे यहाँ फाइव नाइन्टी नाइन पे करना होता है छः महीना के लिए। अभी इस समय एक स्पेशली ऑफर है जिसमें ये फीस तेईस सौ छियानवे रुपये में पूरा पूरा तेरह सौ छियानवे की छूट मिल रही है, सिर्फ वन थाउजेंड में पूरे दो साल के लिए मिल रहा है। ये दो स्पेशल ऑफर हैं, लिमिटेड सीटें हैं, सिर्फ कल तक के लिए सात सितंबर दो हज़ार तेईस रात बारह बजे तक बस। जो इच्छुक अभ्यर्थी हैं नंबर पे संपर्क करें और ज्वाइन कर लें। ओके, आगे बढ़ें। अब बताइए सबसे बड़ा अधिक कोण कितने अंश का होता है? अब मैं दिखाऊंगा नहीं वैसे ओरल। सबसे बड़ा अधिक कोण कितने अंश का होता है? ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं इंग्लिश में, बताओ। अगला सवाल दूसरा, बहुत अच्छा। सबसे पहला जवाब कोई दिया है तो उनका नाम है आरती भूपेश लौकुश। सबसे बड़ा अधिक कोण होता है मेरे बाबू मेरे भैया जो होता है वो 179 तक का होता है, बस इसके ऊपर अधिक कोण नहीं होता है। ऋजु कोण यानी स्ट्रेट एंगल कितने अंश का होता है बताओ? स्ट्रेट एंगल ऋजु कोण कितने अंश का होता है?
वेरी गुड, बहुत अच्छा। लवकुश, भूपेश, सोनम, 180 का होता है स्ट्रेट एंगल, 180 का होता है। ठीक है, अच्छी बात है, ठीक ठाक है, सब बढ़िया है। चलो फिर रुक जा भैया, रुक जा दादा। चलो ये दिखाता है ना तो सबका। ये कौन सी आकृति है, इसका नाम बताओ। ये कौन सी आकृति है, इसका नाम बताइए। किस प्रकार का शेप है ये? वेरी गुड सौरभ, बहुत अच्छे। ये रेक्टेंगल है, इसे बोलते हैं हिंदी में आयत। अच्छा, आयत है ये, ठीक है। ये बताओ अगर इसको कोण ए बोलें तो ये कितने अंश का होगा? एंगल ए कितने डिग्री का होगा? कॉन्सेप्ट है इसके पीछे, जिनको बेसिक आती है, बताना नहीं है, कुछ पढ़ना नहीं है इसमें, वैसे होता है, होता है जो होता है। जैसे कहा जाए इंसान के कितने पैर होते हैं, तो इंसान के दो पैर होते हैं। इसमें याद नहीं करना पड़ेगा, किसी को पकड़ के देखना नहीं पड़ेगा, दिखा दिखा तो कितने पैर है। ऐसा नहीं है कि क्यों तीन पैर है, क्यों चार है, क्यों दो है। नब्बे अंश का रेक्टेंगल का कंसेप्ट होता है, इसकी थ्योरम होती है, प्रमेय होती है। किसी भी रेक्टेंगल यानी आयत के जो है वो प्रत्येक कोण नब्बे अंश के होते हैं। ओके चलो, अच्छा, बहुत ही छोटी छोटी चीजें हैं इसमें, पूछूं मैं क्या? कुछ हाई फाई है नहीं कि मैं कुछ हाई फाई पूछूं। अब मैं सोच रहा हूं ना आप लोगों को मैं पढ़ाऊं क्या, पता है वो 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 मतलब इंटर की मैथ, इंटर के मैथ वाले बहुत सारे बच्चे हैं, नीट जेई वाले हैं, काफी परेशान हैं। ये बताओ कि बृहत कोण जिन्हें बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल ना, सबसे बड़ा बृहत कोण कितने अंश का होता है? दिनेश कुमार बहुत जल्दी ब्लॉक हो जाओगे मिस्टर दिनेश कुमार, क्योंकि आप नाम ले लेके कमेंट कर रहे हो ना सबका, तो ये चैटिंग वाला अड्डा नहीं है, नहीं बिल्कुल सख्त मना है।
वंदना वेरी गुड, बहुत अच्छे। बृहत कोण जो होता है ये थोड़ा सा छोटा होता है संपूर्ण कोण के, बस 359 का होता है। अच्छा, तो सबसे छोटा बृहत कोण कितने अंश का होता है बताओ? सबसे छोटा बृहत कोण कितने अंश का होता है भैया बताइए? Swapnil, no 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 no, 360 वालों का गलत है। 360 बृहत कोण नहीं है, वो संपूर्ण कोण है, कंप्लीट एंगल। बृहत कोण जो है रिफ्लेक्स एंगल जिन्हें बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल के बाद शुरू होता है, 181 से शुरू होता है, 181 से 359 तक। आरती का आंसर सही है, हिना अंसारी गलत है। देखिए अगर कोई कहे कि बृहत कोण 180 से 360 के बीच होता है तो ये बात तो सही है, ठीक है, नहीं तो 181 से 359 तक, ये दोनों मतलब एक है भैया, चाहे तो एका लिखो और चाहे तुम एका लिखो, मतलब एक है। 180 से 360 के बीच तक होता है या फिर 181 से 359 तक। डन। अच्छा, आप लोगों में त्रिकोणमिति भी है का? हम्म, एक क्वेश्चन और सुनिए, बहुत छोटा सा है। कह रहा कि पिता की आयु अपने पुत्र की आयु की 4 गुनी है। पिता की जो आयु है यानी पापा की आयु अपने पुत्र, पुत्र मतलब बेटा की आयु की 4 गुनी है, 5 गुनी है, जो भी। यदि 5 वर्ष पूर्व ये 7 गुनी थी तो पिता और पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। इसमें तुम्हें उत्तर नहीं बताना, ये बताओ सबसे पहले पिता की आयु मानी जाएगी या पुत्र की? यही मेन है बस, अतर अत्तर उत्तर आ जाएगा। अगर पुत्र की पहले तो पी बताओ और पिता की पहले तो क्यू। किसकी उम्र पहले मानेंगे, पिता की कि पुत्र की? अत्तर उत्तर मतलब आंसर बताइए।
पिता की आयु उसके पुत्र की आयु की चार गुनी थी, पांच गुनी थी, पांच गुनी थी मान लो। किसकी पहले मानोगे? पिता की आयु पुत्र की आयु की पांच गुनी थी। यदि सात वर्ष पहले ये सात गुनी थी तो पिता और पुत्र की वर्तमान आयु बताओ। पहले पुत्र की मानोगे क्योंकि पिता की उम्र पुत्र पर डिपेंड है। कह रहा पिता की उम्र उसके पुत्र की पांच गुनी थी तो पुत्र की पांच गुनी थी। पहले तुम्हें पुत्र का पता होना चाहिए। पिता वर्ड भले पहले आ रहा है, पिताजी पहले भले दुनिया में आ गए थे, लेकिन बहुत सारे ऐसे काम कारनामे हैं जो पुत्र करता है आके, पिताजी कुछ नहीं कर पाते हैं। चलो तो पहले किसकी मानेंगे? पुत्र की आयु मानेंगे यक्स, तो पिता की हो जाएगी उसकी पांच गुनी पांच एक्स। चलिए ठीक है, ये बता भैया कि संख्या 180 का एक तिहाई बताओ। आपका बेसिक भी थोड़ा था रिवीजन हो जाए ना। एक तिहाई क्या होता है बताइए, जवाब दीजिए जनाब, बताइए जनाब, बताइए बताइए। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। इज्जत के साथ सभी लिखेंगे क्या? ट्वेंटी ए या बी, दो ऑप्शन है। तो जिनको लग रहा है ये सही है वो लिखेंगे ट्वेंटी ए, और जिनको लग रहा है उस उधरे वाला सही है ट्वेंटी बी। बताओ, किसी संख्या का अपवर्तक मींस फैक्टर मींस गुणनखंड उस संख्या से बड़ा हो सकता है या उससे छोटा हो सकता है? देखो इसमें अपनी बेइज्जती नहीं महसूस करना कि इज्जत के साथ बोल रहे हैं। इज्जत के साथ मतलब वही वही जिसे बोलते हैं ना कि एक दिन घर में मेहमान आए, तो जिनके घर में मेहमान आए उनके पुत्र गए, कहे जी चलो चाय वाय पियो तुम लोग चलो। तो पिताजी ने कहा नहीं बेटा ऐसे नहीं कहते, कोई घर में आता है तो उसको इज्जत के साथ बुलाते हैं। तो लड़का फिर से गया, कह रहा है इज्जत के साथ चलो चाय वाय पियो, समझ रहे हो?
किसी संख्या का अपवर्तक जो है यानी फैक्टर उससे छोटा हो सकता है, उससे बड़ा नहीं हो सकता है, उससे बड़ा उसका मल्टीपल होता है। तो means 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 twenty B सही है। क्या है? बी सही है। अपवर्तक मतलब वो संख्या जिससे भाग करने पर फलानी संख्या जीरो शेषफल आए। जैसे देखो अगर कहा जाए संख्या बारह का अपवर्तक, तो इसका अपवर्तक one two three four six and twelve हो सकता है। इन सबसे भाग करने पर ये जीरो शेषफल देगा, बट इससे बड़ा नहीं हो सकता है। पुत्र की उम्र कभी भी बाप से ज्यादा नहीं हो सकती, बशर्ते वो उसी का पुत्र चाहिए, किसी और का नहीं होना चाहिए। समझ रहे हो? मेरी बात सभी को समझ में आ रही? सेशन को आप लोग सभी लाइक करिए फटाफट। जितने भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नहीं तो वो कमेंट वमेंट नहीं कर पाएंगे। हो गया कोई डाउट, कोई तकलीफ, कोई दुख दर्द? बताइए जनाब, बताइए। नहीं है? आइए, एक बहुत ही अच्छा जुगाड़ बताया था मैंने आप लोगन का, कहा था पता है? देखा इधर देखा, जैसे उन्नीस, उनतीस, इकसठ, सेवन नाइन का एचसीएफ बताओ सिर्फ एक दो सेकंड में। इसका एचसीएफ क्या होगा जनाब? बहुत ही जीरो लेवल एकदम बेसिक है ये। आज का क्लास खत्म हो गई, हम रिपीट करवा रहे हैं जो चीजें आपको आनी चाहिए वो सब, बस रिपीट करना बहुत जरूरी है। फैजान बाबू pvrstudy ऐप में जाओ, दसवीं का ज्वाइन करो फटाफट। क्या अपडेट आ रहा है? यूट्यूब भी बहुत जो है आती कर रखा है। अब तक क्रिएटर को जितना पैसा देता था ना, अब उसका ये आधा का आधा का आधा कर दिया। इसको पता है भारत में बेरोजगारी लंबी चौड़ी है और आजकल हर कोई यूट्यूबर बनना चाहता है, छाती ठोक के हम भी आएंगे, है ना। तो इसलिए इसने इतना कंपटीशन कर दिया, इतना गड़बड़ कर दिया हालचाल की क्या ही कहूँ। चलो इसका आंसर आएगा वन। देखिए सभी अभाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य संख्याएं जिनका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है उनका एचसीएफ सदैव वन होता है। क्या होता है? वन होता है।
अच्छा तो ये बात है, तो चलो देखो और बताओ मुझे कि तीन यक्स स्क्वायर वाई व नाइन यक्स वाई का एच सी एफ बताओ। इसका एच सी एफ जो बता लेगा ना, आज हम जान जाएंगे कि उसको math आती है, बहुत अच्छी आती है। हर कोई नहीं बता पाएगा, नब्बे परसेंट फेल हो जाएंगे, बाकी दस परसेंट में बीस परसेंट आधा फेल हो जाएंगे। जल्दी करें, लास्ट सवाल है ये। H C F highest common factor इसका क्या हो सकता है? जैसे अगर मैं तुमको चुप्पे से बोलता कि बता मेरे बबुआ तीन और नौ का एच सी एफ, तो तुम फटाक दे बता लेता कि तीन होगा, लेकिन ये मैं बता दो। वंदना यादव और कोई एनीवन? देखिए तीन और नौ में क्या होगा, तीन होगा, बहुत सही है, तीन होगा, तो इनका पहले तो तीन होगा, फिर यक्स और वाई दोनों में कॉमन है तो यक्स वाई हो गया, इसमें दो यक्स है उसमें तो दो है नहीं, तो तीन एक्स वाई हो गया, बस खत्म।